आपके साथ शर्त लगाकर बोलती हूँ कि जिसको पालक की सब्ज़ी पसंद नहीं है वो भी इस सब्ज़ी को बहुत ज़्यादा पसंद करेगा। जैसे ये देखने में लग रही है बहुत ही करारी सी, टेस्टी सी, वैसे ये बनने वाली है। पालक का जो अपना टेस्ट है थोड़ा सा ब्लैंड होता है, लेकिन जिस तरीके से आज बनाऊंगी मैं आपको बहुत ही पसंद आएगा।
अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और मेरे Instagram अकाउंट को भी फॉलो करें।
सबसे पहले हमें पालक को बहुत अच्छी तरीके से साफ़ करके धो लेना है। साफ़ करने से मेरा मतलब है कि मिट्टी वगैरह होती है उसे आप अच्छे से धो लें, और अगर कोई पीला पत्ता है, ख़राब पत्ता है तो उसे निकाल दें। और निकाल देने के बाद, धोने के बाद हमें इसे कट करना है। अगर आप पत्तों को सुखाने के बाद कट कर सकते हैं तो और भी ज़्यादा बढ़िया है, लेकिन अगर आप जल्दी में हैं जैसे कि मैं हूँ आज, यहाँ पे मैंने गीले पत्तों को ही कट कर लिया है। आप जितना बारीक काट करेंगे उतना आपको अच्छी लगी ये सब्ज़ी, लेकिन अगर आपसे नहीं कट हो रही है तो आप इसे थोड़े मोटे टुकड़ों में भी काट सकते हैं। कट करने के बाद डायरेक्टली हम इसमें तड़का लगाएंगे। आज मैं इसमें आलू यूज़ कर रही हूँ, आप उसके बगैर भी बना सकते हैं। एक मोटे तले वाली कढ़ाई ले लें जिसका बेस थोड़ा मोटा हो, उसमें थोड़ा सा हम ऑयल डालेंगे। जैसे ही तेल गर्म होता है इसमें 10 या 12 कलियां लहसुन की, जिसे मैंने क्रश करके डाला है। इससे अगर आप, जैसे मैं रेसिपी आपको बता रही हूँ ऐसे अगर आप बनाते हैं तो इतना टेस्टी लगेगा कि आप बार-बार पालक की सब्ज़ी बनाकर खाएंगे। इसे थोड़ा सा डार्क होने दें, मतलब बहुत ज़्यादा ना जलाएं, हल्का सा इसका कलर चेंज हो जाए तब आप इसके अंदर अदरक और हरी मिर्च डाल दें। इन तीनों चीज़ों से ही बनाएंगे, कोई भी एक्स्ट्रा इंग्रेडिएंट हम नहीं डालेंगे, लेकिन इससे ये इतनी टेस्टी बनेगी पालक की सब्ज़ी कि जो लोग नहीं खाते हैं वो भी इसे बहुत पसंद करेंगे। मैं खुद पर्सनली पालक को ज़्यादा पसंद नहीं करती, लेकिन ये रेसिपी मेरी मम्मी ने मुझे जब से बताई है बार-बार बनाती हूँ और बार-बार खाती हूँ, क्योंकि इस तरीके से बहुत टेस्टी बनती है। यहाँ पे मैंने डाल दिए हैं आलू सेकंड नंबर पे, क्योंकि पालक तो जल्दी पक जाती है, आलू को थोड़ा टाइम लगता है। इसे मीडियम टुकड़ों में काटें ताकि गलने में बहुत ज़्यादा टाइम ना लगे। ये जब कुछ 50-60% कुक हो जाएंगे तब हम आलूओं के बाद इसमें बाकी चीज़ों को डालेंगे। यहाँ पे ये पालक कट के बिल्कुल ही रेडी है। आलू को अगर आप जल्दी पकाना चाहते हैं तो उसमें थोड़ा सा ढक्कन लगा के भी पका सकते हैं, और आपको मीडियम फ्लेम पर आलू को पकने देना है। ये देखिए थोड़े से कुक हो गए हैं। इस स्टेज में इसमें डालने वाली हूँ नमक। नमक आप स्वाद के अनुसार डालें। साथ ही में डालेंगे हल्दी आधा चम्मच, आधा चम्मच गरम मसाला, और फिर इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे पालक। अदरक और मिर्ची ऑप्शनल है, अगर आप उसे भी ऐड करते हैं तो और ज़्यादा टेस्टी बनती है। मैंने आज इसमें लाल मिर्च का इस्तेमाल किया है। अब इसमें पालक डाल देंगे। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, पालक डालने के बाद गैस को बिल्कुल फास्ट कर दें, क्योंकि पालक में बहुत सारा पानी होता है, प्लस पालक गीली भी थी जब मैंने कट की है। तो अगर आप स्लो करते हैं तो बहुत सॉगी पेस्ट टाइप हो जाएगी, हमें वैसी नहीं बनानी है। बिल्कुल फास्ट कर दें गैस को और फास्ट गैस पर इसे पकाएं लास्ट तक, जब तक कि आपको ऐसा ना लगे कि ये जलने लग गई है, अब ज़्यादा जल रही है। अगर जलने लग रही है तो उस स्टेज पे आप गैस को थोड़ा स्लो कर सकते हैं, वैसे आपको इसे फास्ट पे पकाना है।
देखिए थोड़ी सी देर में पालक ने अपना बहुत सारा पानी रिलीज़ कर दिया है और जो इतनी ज़्यादा लग रही थी देखने में इतनी कम हो गई है। तो इसमें आपको नमक भी बहुत ध्यान से डालना होता है। शुरुआत में हम सोचते हैं कि इतनी सारी पालक है, इतना सारा आलू है, नमक डाल देते हैं और बाद में ये सिकुड़ के बिल्कुल कम हो जाती है, तो नमक बहुत ध्यान से डालें। फास्ट पे इसलिए पकाना था कि देखिए इतना सारा पानी है, ये सूखेगा नहीं। अगर आप स्लो पे पकाते हैं तो एकदम सौगी हो जाती है। पानी बिल्कुल सूखने दें, पालक का कलर जब तक चेंज नहीं होता है तब तक आप इसे फास्ट पर पकाएँ और फिर ये बिल्कुल ही रेडी हो जाएगी। बस थोड़ी देर मैंने उसे और पकाया और ये बिल्कुल रेडी है। बहुत ही खूबसूरत इसके ऊपर कलर आया है। ग्रीन चिली मैंने फ्राई करके ऊपर से डाली है, बहुत अच्छी लगती है। और ये एकदम क्रिस्पी टाइप है थोड़ी, मतलब वैसी नहीं है, सौगी सी नहीं है जैसे पालक पनीर का होता है। इस तरीके से बहुत टेस्टी लगती है। और इसका मेन राज यही है कि हमने इसे हाई फ्लेम पर पकाया था। जिस स्टेज पे आपको लगे कि पानी बिल्कुल सूख रहा है, पालक जल रही है, बस तब आपको उसकी फ्लेम कम करनी है। उससे पहले आप इसे हाई पे पकाएं। इस तरीके से ट्राई करेंगे, इतनी मज़ेदार लगेगी आपको कि आप बार बार इसे ज़रूर बनाकर खाना चाहेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें।